Hi welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number 12। Find the smallest number which must be added to 2300 so that it becomes a perfect square. तो ये जो नंबर है 2300, यह perfect square नहीं है। इसमें हम क्या ऐड कर दें, वह smallest number क्या ऐड करें कि ये जो है perfect square बन जाए। ठीक है, तो इसमें तो बहुत सारे नंबर्स हैं जिसको ऐड करने पे बन जाएगा perfect square, लेकिन smallest number हमें ऐड करना है। सबसे जो स्मॉलेस्ट, सबसे छोटा जो नंबर होगा वो क्या होगा जिसको ऐड करने पर ये perfect square बन जाए। तो हम क्या करेंगे, कैसे फाइंड करेंगे? तो हमें क्या करना होगा कि Long division method से, Long division method से हमें इसको फाइंड करना होगा। तो हम पहले क्या करेंगे कि इसका Long division method से निकालेंगे square root. तो वी हैव, हमारे पास है 2300। अब यहाँ पर पहले हम निकालते हैं, देखिए यहाँ पेयर बनेगा और ये पेयर बनेगा। 23 में ले जाएंगे तो पहले जाएगा 4 से, 4 4 जा 16, यहाँ पर हो गया 7 और डबल जीरो उतर जाएगा यहाँ पर, ये ऐड कर देंगे 8 मिल जाएगा। पहली बार गया था 4 से और दूसरी बार किससे जाएगा, 8 8 जा 64 होता है तो 8 से चला जाएगा बिल्कुल। लेकिन अब यहाँ पर क्या करना है, हमें कुछ ऐड करके बताना है कि इसमें ऐड करने पर कितना आएगा। तो एक बात ध्यान रखिएगा, यहाँ पर यदि हम कुछ माइनस, कुछ कम, मतलब जैसे हम यूजुअली करते हैं Long division method, यदि वैसे करेंगे तो हमारा क्या मिलेगा पहले ये देखते हैं, उसके बाद से हमें बताएंगे दूसरे, मतलब दूसरा क्या करना होगा इसमें ताकि ऐड करने वाला मिल जाए। तो ध्यान दीजिए यहाँ पर, तो यहाँ पर 8 से मतलब डिवाइड करना पड़ेगा, तो 8 से ले जाते हैं, क्या मिलेगा हमें, देखिए एट एट सिक्सटी फोर का 4, 6 कैरी ओवर, एट एट sixty four and six seventy हो जाएगा, राइट। अब देखिए यहाँ पर 8 से ले जाने पर ही ये थोड़ा सा ज़्यादा आ गया, तो ये जो ज़्यादा आया है ना, यहीं से सारा कॉन्सेप्ट है जो आपको मिल गया। यहाँ पर 700 ये है और आपका 704 आ गया 8 बार ले जाने पर, ठीक है। तो इसका मतलब कि हम 700 में कितना ऐड करेंगे तो 704 आ जाएगा, 4 ऐड करेंगे तो, है कि नहीं। तो यही प्लस एक्स कर देते हैं, मतलब 700 में क्या ऐड करेंगे कि 704 आ जाएगा। यदि 704 आ जाएगा तभी तो रिमाइंडर यहाँ पर 0 आएगा। रिमाइंडर यहाँ पर 0 लाने के लिए क्या करना पड़ेगा ये सोचिए बस। तो 700 में कितना ऐड करेंगे कि 704 आ जाएगा, बस यही करना है। आप ये सोच रहे हैं कि सर आप ये एक बार अधिक क्यों ले गए हैं, तो एक यदि हम लेस ले जाएंगे तब भी हो जाएगा, कोई बात नहीं है। लेकिन जब एक लेस ले जाएंगे तो देखिए ये कंडीशन आएगी, यदि हम एक बार कम ले जाते हैं तो क्या आएगा, देखिए हम यहाँ पर हमें फिर से यहाँ पर लिख देते हैं 88 था पहले, सॉरी 88 नहीं था, इसको पहले मिटा लेते हैं, ये हम यदि हटा दें, हम यदि 7 टाइम्स ले जाते हैं मान लीजिए, तो क्या आएगा सोचिए, सेवन सेवन फोर्टी नाइन का नाइन आ जाएगा और 4 बचेगा, और सेवन एट जा fifty six, fifty six and फोर, सिक्सटी आएगा। यहाँ पर मिलेगा कितना, माइनस करिए, मिलेगा आपको हंड्रेड में से नाइन मिलेगा, एट्टी वन मिलेगा, मतलब एट्टी वन, एट्टी वन क्या है कि एट्टी वन रिमाइंडर आ रहा है, मतलब यूजुअली हम जैसे करते हैं वैसे करने पर, तो एट्टी वन को यदि माइनस कर दे ट्वेंटी थ्री हंड्रेड में से तब भी मिल जाएगा हमें perfect square नंबर। लेकिन हमें माइनस करके नहीं लाना है, हमें क्या करना है, व्हाट मस्ट बी added, क्या ऐड करें इसमें कि ये perfect square हो जाए। तो यहाँ पर यदि यूजुअली जैसे करते हैं, ये कम ला करके हम सॉल्व करते हैं ना, हमेशा जो नंबर होती है उसे कम ला करके सॉल्व करते हैं, यदि वैसे करेंगे तो आपको सब्ट्रैक्ट करने वाला कंडीशन मिलेगा, मतलब कि जो नंबर यहाँ मिलेगा रिमाइंडर उसको जीरो करने के लिए हमें इस रिमाइंडर को इसमें से माइनस करना पड़ता है। लेकिन यहाँ पे बोला है कि क्या ऐड करेंगे, इसीलिए हम क्या करेंगे सेवन से नौ ले जा करके हम ले जाएंगे एट से एक अधिक बार, ताकि सेवन हंड्रेड से थोड़ा सा ज़्यादा आ जाए, और जो ज़्यादा आएगा उसी नंबर को निकालना पड़ेगा और वही नंबर यहाँ पे पूछ रहा है। ओके, तो आपको समझ में आ गया होगा। तो मैं यहाँ पर इसको इरेज कर देता हूँ। तो इसका मतलब हमें करना क्या पड़ेगा, क्लियरली हम यहाँ कर सकते हैं, क्लियरली हम ये लिख सकते हैं कि सेवन हंड्रेड प्लस एक्स होना चाहिए, ये seven hundred, seven hundred plus x क्या होना चाहिए, सेवन हंड्रेड फोर के बराबर होना चाहिए। और ये बराबर तभी होगा जब सेवन हंड्रेड फोर में से माइनस करेंगे सेवन हंड्रेड और ये इक्वल हो जाएगा फोर, मतलब कि एक्स इक्वल टू फोर होना चाहिए, मतलब four must be added to this, so four must be added to 2300 to make it, to make it a perfect square। ठीक है, सो, सो लिख रहे हैं बार बार कई बार, ओके लिख देते हैं यहाँ पर hence four is the smallest number. Okay, तो यही आपका आंसर हो गया, फोर इज योर आंसर। तो जब भी आपको कुछ ऐड करना हो तो एक बार अधिक ले जाएगा लास्ट में, लास्ट में जो है एक बार अधिक से ले जाएंगे तो आपको पता चल जाएगा कि क्या ऐड करेंगे कि जो अधिक जितना हुआ है उतना आ जाए, तो फिर हमें पता चल जाएगा वो नंबर, वो smallest number जिससे हमें ऐड करना पड़ेगा, तो वही एक्स फाइंड हो जाएगा। ओके, तो होप कि आपको समझ में आ गया होगा कैसे करना है। तो thank you so much for watching, bye.